Hello friends, welcome to BEST ENGLISH CLASSES. मैं हूं प्रतीक तंवर और आज हम पढ़ रहे हैं English romantic poet pb Shelley की लिखी poem song to the men of England. यहाँ पर pb Shelley जो इंग्लैंड के लेबरर हैं, जो वहाँ के मज़दूर हैं, उनसे एक सवाल पूछ रहे हैं कि क्यों, क्यों तुम इस दुनिया में इस अपर क्लास के लिए मेहनत करते हो जो तुम पर अत्याचार करते हैं, जबकि इस धरती की असली दौलत तो तुम्हारे हाथों में है। ये जो पोएम है बहुत ही फेमस है, song to the man of England, और ये शैली की डेथ के सत्रह साल बाद पब्लिश हुई थी। और आज हम आपका इसका लाइन बाय लाइन मैं आपको समझाऊंगा, ये इसका पूरा जो टेक्स्ट है उसकी एक समरी मैं आपको दूंगा। तो सबसे पहले पहली दो लाइनों को हम देखते हैं। Man of England, wherefore plough for the lords who lay ye low. कि ये इंग्लैंड के मर्दों, तुम क्यों खेत में काम करते हो, क्यों तुम बोत, अ, जोतते हो खेत को उन मालिकों के लिए जो तुम्हें नीचे रखे हुए हैं, तुम्हें डाउन किए हुए हैं। उस अपर क्लास के लिए क्यों तुम काम करना चाहते हो, क्यों करते हो। अब थर्ड और फोर्थ लाइन देखते हैं। Wherefore weave with toil and care the rich robes your tyrants wear. क्यों तुम इतनी मेहनत करते हो। टॉयल यानी मेहनत और वीव यानी बुनाई, बुनकर जो होते हैं। क्यों तुम अमीरों के कपड़े तैयार करते हो। रोब्स यानी चोगे जो होते हैं ना, बड़े-बड़े पहनने के अमीर लोग पहनते हैं। और टायरेंट यानी अत्याचारी, तो उन अत्याचारियों के कपड़े सुंदर क्यों बनाते हो तुम इतनी मेहनत करके। तो ये था हमारा पहला क्वाट्रेन, पहली चार लाइनें। अब अगली चार लाइनों की तरफ बढ़ते हैं। Wherefore feed the cloth and save from the cradle to the grave those ungrateful drones. क्यों, क्यों तुम इतनी मेहनत करते हो इन अमीरों के लिए, इन एरिस्टोक्रेट्स के लिए। ये सेल्फिश लोग हैं, अपनी पूरी ज़िंदगी ये सेल्फिश ही रहे हैं। क्यों तुम इतनी इनकी केयर करते हो, क्यों तुम इन्हें खाने को देते हो और पहनने को देते हो। Who would drain your sweat nay drink your blood, जो तुम्हारा पसीना तक निकाल देंगे, मतलब तुमसे इतनी मेहनत करवाएंगे। नहीं नहीं, वो तो तुम्हारा खून ही पी लेंगे।
वो चाहते हैं तुम्हारा एक एक परसेंट एनर्जी तुम्हारी निकाल दी जाए, बल्कि वो तो तुम्हें खा जाना चाहते हैं, तुम्हारी लाइफ फोर्स को। ये था हमारा दूसरा क्वाट्रेन। अब हम देखेंगे तीसरे क्वाट्रेन को, लाइन नंबर नाइन से। Wherefore bees of England forge many a weapon, chain and scourge. कि जो मेहनत करने वाले लोग हैं ना, उनकी तुलना मधुमक्खियों से की जाती है, क्योंकि मधुमक्खियाँ बहुत मेहनत करती हैं। तो वो यहाँ पे कह रहे हैं कि तुम इंग्लैंड की वर्कर बीज हो, क्यों तुम अपना काम चला लेते हो इनके हथियारों के खिलाफ, क्यों नहीं खड़े होते हो, क्यों तुम मजबूर हो इनके हथियारों के सामने, इनकी बेड़ियों के सामने और विप्स के सामने, यानी कि जो हंटर होता है उसके सामने तुम क्यों मजबूर हो। स्काउट्स का मतलब है यहाँ पे कोड़े मारने से। इलेवेंथ और ट्वेल्थ लाइन है, that these stingless drones may spoil the forced produce of your toil. क्या, क्यों करते हो तुम ऐसा? ये तुम्हारे बिना, ये जो एरिस्टोक्रेट हैं, जो अमीर हैं, राजसी लोग हैं, ये बिल्कुल हेल्पलेस हैं। तुम इनकी मदद करते हो इसलिए ये चुरा लेते हैं सारी दौलत को, छीन लेते हैं उस ताकत के बल पर जो तुम क्रिएट कर रहे हो, जो फोर्स तुम्हारी मेहनत से, तुम्हारी टॉयल से प्रोड्यूस हुआ है। अब हम अगले क्वाट्रेन की थर्टींथ और फोर्टींथ लाइन देखेंगे। Have ye leisure, comfort, calm, shelter, food, love's gentle balm. कि क्या तुम कभी लेजर यानी आराम करते हो? क्या तुम्हें कभी कंफर्ट मिलता है? क्या तुम्हें कभी शांति मिलती है, काम, पीस मिलती है? शेल्टर यानी शरण यानी घर मिलता है, फूड खाना मिलता है? और क्या तुम, क्या तुम्हें कोई प्यार से बाम लगाता है, यानी क्या तुम्हें प्यार का आनंद मिल पाता है जीवन में? और what is it ye buy so dear with your pain and with your fear. और अगर नहीं तो तुम क्यों इन लोगों के लिए इतनी व्यवस्थाएं कर रहे हो? क्या ये योग्य हैं कि इनके लिए इतना सफ़र किया जाए? अगला क्वाट्रेन है, उसकी सेवनटीन्थ लाइन हम लोग डिस्कस कर रहे हैं। The seed ye sow and another reaps. बीज तुम बोते हो, काटता कोई और है।
The wealth ye find another keeps, दौलत तुम खोजते हो रखता कोई और है। The robes ye weave another wears, कपड़े तुम बुनते हो पहनता कोई और है। The arms ye forge another bears, हथियार तुम बनाते हो रखता कोई और है। फॉर्ज का मतलब होता है हथियार बनाना, तलवार बनाना। Sow seed but let no tyrant reap, बीज बो पर किसी अत्याचारी को काटने मत दो उन फसलों को। Find wealth let no impostor heap, दौलत ढूंढो पर किसी धोखेबाज को, इम्पोस्टर यानी धोखेबाज, उसको हीप मत बनाने दो, उसका ढेर मत लगाने दो। वीव रोब्स, तुम कपड़े बुनो, but let not the idle wear, पर निकम्मे और निठल्लों को मत पहनने दो उसे जो काम नहीं करते। फॉर्ज आर्म्स, हथियार बनाओ, but in your defence to bear, पर उन्हें तुम रखो अपनी रक्षा के लिए। अब अगला क्वाट्रेन है, उसमें ट्वेंटी फिफ्थ और ट्वेंटी सिक्स लाइन देखेंगे हम। Shrink to your cellars holes and cells, in halls ye deck another dwells, कि तुम रहते हो कोठरियों में, छोटी छोटी कोठरियों में रहते हो, और दूसरे रहते हैं, ड्वेल मतलब रहना, रहते हैं बड़े बड़े हॉल में, ब्यूटीफुल हाउसेज में, और डेकोरेट भी तुमसे करवाते हैं। Why shake the chains ye wrought, ye see the steel ye tempered glanced on ye. तुम्हें रिबेल करना चाहिए, तुम्हें विद्रोह करना चाहिए, उन चेन्स के से ही तुम्हें बांधा जाता है जिन्हें तुमने ही बनाया है। तुम्हें महसूस होगा कि ये तुम्हारा ही बनाया हुआ स्टील है। तुम देखोगे, ग्लांस मतलब देखोगे, तुम देखोगे कि तुम्हारे ही बनाए हुए वेपन से तुम्हें ही हिट किया जा रहा है। With plough and spade and hoe and loom, trace your grave and build your tomb. तुम्हारे ही बनाए हुए हल हैं, तुम्हारा ही बनाया हुआ स्पेड यानी फावड़ा है, एंड हो ये भी एक औजार होता है जो कि जिसमें आगे ऐसे तीखे तीखे कांटे जैसे होते हैं और गिरे हुए पत्तियों को हटाने के काम आता है। एंड लूम, लूम वो होता है जिस पे बुनाई का काम किया जाता है। ये सारे औजार तुम्हारे ही तो बनाए हुए हैं, इन पर दूसरे लोगों का कब्जा है, ये सब तुम्हारे बनाए हुए औजार हैं। अगर तुम रिबेल नहीं करोगे तो ये जो औजार है ना, ये तुम्हारी कब्रें खोदने के काम आएगा, तुम्हारा टूम स्टोन बनाने के काम आएगा, तुम्हारा कफन बुनने के काम आएगा। वाइंडिंग शीट यानी कफन। Till fair and be your sepulchre.
और ये पूरा इंग्लैंड और कुछ नहीं, एक सेफल्चर बन जाएगा, यानी एक मोसोलियम बन जाएगा, एक कब्रगाह बन जाएगा। दोस्तों, इस पोएम की मेन थीम्स क्या हैं? इनइक्वलिटी, एक्सप्लॉयटेशन एंड रिवोल्यूशन। भेदभाव है, लोगों पर अत्याचार है, उन्हें एक्सप्लॉइट किया जा रहा है, और क्रांति, ये इसकी मेन थीम्स हैं। बहुत सारे पॉइटिक डिवाइसेस आपको देखने को मिलेंगे, जैसे मेटाफर का यूज़ किया गया है। ऐसा कहा गया है कि जो वर्किंग क्लास है वो हनी बीज की तरह हैं। और भी इसमें उन्हें कहा गया है कि जिस तरीके से वो काम कर रहे हैं, वो कैसी जगहों पे रहते हैं, वो बी हाइव्स की तरह हैं। जो अपर क्लास है वो तुम्हारे पसीने को ड्रेन नहीं कर रही है, बल्कि तुम्हारा खून चूस रही है। ये सब मेटाफर हैं। लव का जेंटल बाम यहाँ पे प्यार के लिए कहा गया है। सेफल्चर का मतलब यहाँ पे असली कब्र से नहीं है, बल्कि ये कब्र है तुम्हारी आशाओं की, तुम्हारी सपनों की, तुम्हारे डिग्निटी की। इसमें रिटोरिकल क्वेश्चन पूछा गया है। ये पूरी पोएम अपने आप में एक रिटोरिकल क्वेश्चन है कि तुम्हें क्या ज़रूरी है उनके लिए काम करना। इसमें जक्स्टा पोजीशन भी है, मतलब जो इस तरह की बात है ना कि तुम करते हो और वो उसका उपभोग करते हैं, तुम बनाते हो, तुम काम करते हो, वो उपभोग करते हैं, इसे हम कहते हैं जक्स्टा पोजीशन। इसके अलावा पैरेललिज्म भी कहते हैं कि पैरेलल चल रही है दो चीज़ें, कि बोता कोई है, काटता कोई है, दौलत ढूंढता कोई है, काम में कोई लेता है, कपड़े बनाता कोई है और पहनता कोई है, हथियार बनाता कोई है और यूज़ में कोई लेता है, इसे पैरेललिज्म कहते हैं। इस तरह के कई बहुत ही बेहतरीन हमें इसमें पोएटिक डिवाइसेस देखने को मिल रहे हैं। इसके अलावा एलिट्रेशन भी है, जैसे सो सीड तो एस एस की आया था, वीव और वियर डब्ल्यू डब्ल्यू आया है, सेलर और सेल्स में सी सी आया है, डेक और ड्वेल्स में डी डी आया है, वीव और वाइंडिंग शीट में डब्ल्यू डब्ल्यू आया है। बहुत ही अच्छी वोकैबुलरी हमें इसके अंदर देखने को मिलती है। यदि इसकी फॉर्म की बात करूं तो टोटल फोर लाइन के इसमें आठ स्टेंजा थे, या इनको क्वाट्रेन्स भी कह सकते हो आप। और यदि हम बात करें तो ये एक बलार्ड फॉर्म में लिखा गया है, इसे गाया जा सकता है। मीटर की बात करें तो शुरू में हमें जो पहली दो लाइनें हैं उसमें ट्रॉकेइक टेट्रामीटर देखने को मिलता है। राइम स्कीम की बात करें तो जो हर एक क्वाट्रेन है उसमें टू राइम्ड कपलेट्स हैं इन अ रो, यानी A A B B, A A B B, A A B B, इस तरीके से सब चल रहा है। इसमें स्पीकर ये pb Shelley खुद ही हैं, ये बात कर रहे हैं जो वर्किंग क्लास है उनके अधिकारों के बारे में।
और कहते हैं कि तुम, तुम्हें राइज अप होना चाहिए, यानी तुम्हें इनके खिलाफ खड़ा होना चाहिए। 1819 में लिखी गई थी पोयम, जबकि बहुत भयंकर इकोनॉमिक डिप्रेशन का समय था, लोग भूखे मर रहे थे, जो रूलिंग क्लास थी उनका तो कुछ बिगड़ा नहीं और गरीबों पे अत्याचार हुए। I hope ये पोएम आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी। यदि आपको हमारा काम पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करना और चैनल को सब्सक्राइब भी करना। लिटरेचर के बहुत सारे अच्छे अच्छे वीडियोस तुम्हें इस चैनल पे मिल जाएंगे। प्लेलिस्ट को संभालो और अपने चैप्टर्स को सर्च करो। All the best for your exams.